हालो भैंट्स आप कैसे हैं बीसी सेकेंडर की बच्चों का बभवती पीजी ऑनलाइन क्लासेज में स्वाबत है देखिए इस प्रेंट्स आम पूरू के वीडियो में जो टॉपिक पढ़ रहे थे वो इलप्रोकेमिस्ट्री पढ़ रहे थे जो यूनिट नॉम्बर 5 है ये य में पहले यूमित नबर नल्द्र पूर में वी जो है औरलप्रोकेमिस्ट्री आपको पढ़ाया था और अंदर विद्धुरासायनिक स्वहों के बाए नाक पढ़ा था ये इस प्रकार से देखिए हमेशा जो हम है जो ए लोगват को बाए्योंड और और चैथोब मों को आप देखिए आप इसे पूर्व के वीडियो में जो पड़के आयते एस विद्दुत रासाइनिक स्रेणी मान लिजे बिविन तत्पों के अप्चेन विवक के माना को बढ़ते क्रम में ब्यवस्तित करना ही विद्दुत रासाइनिक स्रेणी कहलाती है जिसके अनुप्रियोग है पहला पढ़के अक्षी करनत एवं अप्चयक के प्रवर्ति का प्ता लगानी में जैसे लेतियम सबसे प्रवलतम अप्चयक धापू हे है और फ्लोरियम सबसे प्रवलतम उक्षिकारक है तो यह जो है दूसरा देखें नेक्स्ट जो हमारा है वह है धात्विक प्रवर्ति का पता लगाने तीसरा जो हमने आपको पढ़ाया था धात्विक धात्विक क्रिया सीलता सथलता है हाइडोजन गैस लुक्त करना पाथ है धात्विक अविक पता लगाने मैं अधात्व अधात्विक पर जंग लगने का पता लगाने में इस परकार से विद्धू तराशायनिक्स रही तो आँटरू आपको पूर्ट के विडियो में बढ़ाया चुकने हैं। Sound Samikran已經 यह बहुत ही इंपोर्टेंट नहसर्ट समय का सेल विभपपर सांद्रता एवं ताक के प्रभाव को नहसर्ट समयकर्ण की सायता से समझाया जा सकता है एक सामाइन गैल्वनिय सेल के लिए से निम्न प्रकार से दर्स आते हैं एक सामाइन गैल्वनिय सेल के अंदर में प्रकार से दर्सा सकते हैं आब इस अभिक्रिया को दखिये ये जैडैम रेक्शन, जैडैम फ्लस टू, टू लॉड़ोक्रॉम-व्य Tow pill करां तोगि अनोड पर हो गए C you plus two tu u e-letron prime किये और ये उगावाइब कर C अब संपूर्ण सेल अभी करिया योग्या की संपूर्ण अभी क्रिया संपूर्ण सेल अभी करिया संपूर्ण सेला ही क्रिया संपूर्ण ए प्लस तू और C you ओगा shows you the June commission from SM अब देखें शैल विभव जो है शैल विभव यानि सेल के मुक्त उजा परिवर्तन को निम्न प्रकार से दर्साते हैं सेल के मुक्त उजा परिवर्तन को मुक्त उजा परिवर्तन को निम्न प्रकार दर्साते हैं को देखें निम्न प्रकार दर्साते हैं और का सक्रेद्र मान बटी आपका जेडेंग और सी यू प्लस टू का सक्रेद्र देखें अब हैं मुक्तूर्जा परिवर्थन लेकिन मुक्तूर्जा परिवर्थन का मान लेकिन लेकिन मुक्तूर्जा परिवर्थन का मान लेकिया डेल्टा जी बराज़रा का माइनस एन एफ य शेल डेल्टा जी 0 बरावर माइनस एन एव की 0 सेल यह अपने मान रख दिया तो इस प्रकार से देखे लेकिन मुक्त तूजा परिवर्तन का जो मान है वो इस प्रकार से अपने इसके अंदर रख दिया तो देखे आपका क्या हो गया डेल्टा जी की चेड़े माइनस एन एव की सेल बरावर आपका क्या हो गया माइनस एन एव की 0 सेल प्लस आर्टी आपका एल एम और ही हो गया आपका जेड एम प्लस टू और सी यू और बटी जेड एम और सी यू प्लस तू यह देखिए इस प्रकार से, अब इसमें दोनों तरफ दोनों तरफ को दोनों तरफ को n-1 का भाग देने पर, आप दोनों तरफ भाग दे दीजिए, तो माइनस एन एप आपका इस सेल बटी माइनस एन है, बरावर माइनस एन एप इस जिरो सेल आपका बटी माइनस एन है, प्लस आर्टी आपका इस एन बटी माइनस एन है, और योगयाव का जेडेन प्लस टू, और योगयाव का सी यू बटी जेडेन और सी यू प्लस टू, यह आमने मान रख दिया, इस प्रकार से, तो ही देखिए, मान रखने पर, आप आपका देखो, यह माइनस माइनस आपका यह हो गया, प्लस एन एप शेल आपका बटी एन एप और एव है, और यह आपका जेडेन प्लस टू, और सी यू बटी जेडेन और सी यू अब देखिए, लेकिन, यदि आपका सी यू का सक्रेद रखमान बड़ाबर, जेडेन का सक्रेद रखमान बड़ाबर एक हो तो, तो देखिए, आपका एलाइन, यानि लोग, बेश, एक हैदो, आप टेंप हैदो, का मान होता है, टू, पॉइंट्री, जेडेन, ये मान हमने सब्विकरण में रख दिया, इसके अंदर, तो आपका हो गया, ये बेगि सेल, बराबर, टी जीरो सेल, माइनस रटी, इस ये योगयावका, टू, बन्टी, जीरो टी, और योगया, आरटी, बटी, एन एहर, लोग और योग आपका Zm प्लस टू और योग आपका Cu प्लस टू यह देज़ आप देखिए यदि वन खेराइड़ी बड़ावट च्यान में हजार पांशो कूला में कि मान च्यान में पांशो कूला और टेंप्रेचर जो है आपका 25 डिगरी सेल्सियस या दो सो इठ्यान में केल्विन और आपका आर जो है व्यासे स्लांग 1.3 पोर जूल है यह मान अपने इस अमिकन के अंदर रख दिया और इस अमिकन के अंदर रखने पर जो हल करने पर जो हमारा मान आता है वो देखिए हल करने पर जो हमारा मान आएगा वो मान आएगा आपका देखिए मियान देता हूँ यह हल करने पर जो मान आ रहा हमारा वो देखिए वो हमारा अगेरा इस समिकंट के अंदर माणा अपने पर E सेल बराबर E 0 सेल और माइनर 0, 1, 0, 5, 9, 1 बटी N और आपका लोग क्यो हो गया ZN प्लस 2 और आपका हो गया C O प्लस 2 यह हो गया समिकंट अंदर ही तो यह हो गया आपका समिकंट एक जो है कोई नेसर्ट समिकंट केते ही जिसके आदारपर सेल विभववर्वर्व सांदरता यह उन्ताप का पता लगाया जा सकता है तो इस प्रकार से देखिए जो है एक समाइनमे हम गयलोनिय सेल के अंदर जो है उन्तापकार से प्लस आते हैं जो हमारी भासा में करें एक टंड्ना जो है अर्थ सेलर्किय अंदर सरा है दो डंड्ने हैं लवन्ऌ सित्व को यानि दोनों को हई हैं हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं यह क्रिया कर दा रहे हैं और उत्पाज बटे क्रियाकार यह मुक्तु गुर्जा परीवरतन का मान हो वह वरावर माइनस ऐन एक इसके ऐफ आफोका है यह मान हमें यह आपका काथ हो गया, दोनों तरप माइनस एने आप का भाग देने पर, और भाग देने पर क्या हुआ, उपर वाला माइनस माइनस से माइनस प्लस हो गया, माइनस से प्लस हो गया, और यह प्लस माइनस में कनवर्ट हो गया, यह देखी, यह आपका माइनस हो गया, लेकिन क को पर सी यू थोस बरावर जैने टोस बरावर एक हो तो लोग बैस टीन एक अमान यानि 2.303 होता है तो यह हमने समीकार में रख दिया समीकार में रख में पढ़िया मारा आगया हमके रख बन पराड़े बरावर चियान में अजार पान सो पूला में पी आपका जो रहे 25 डिगरी सेल्सियस कैल्विन के अंदर दूसर ठाम केलिता और गैस इस तरहां आठ पॉइंट तीन लीक चार जूल है तो इस प्रकार से यह आपका समीकरन एक हमें प्राप्त हो गया समीकरन कोई हमने सर्ट समीकरन कहते हैं जिसके आधारपर शेर्व विभव पर सांधत आपका मान ज्यात किया जा सकता है तो देखे इस तो बहुत इंपोटेंट है अमने पूर के वीडियो में आपको पढ़ाया था और आजके कोश्起來 इस के अजिए के अंदर आज उकार दरशाते हैं कोशन है अमारा लेखिये कि निम्न सेल के लिए ने साट समय करण निम्न प्रकार दर साते हैं जैसे आपका यह है आपका सवाब हैं आप यहां पर ऐसे सॉलेड़ भी लिख सकते हैं अब देखे इस अविक्रिया हो रहा है और जो भी वह आपका लाइब प्लस तोइलक्त्रॉन रभी आपका देखे तू एजी प्लस तू एलक्त्रॉन ग्रहम की इसने तो यह क्या होएब आपका एजी आपका 2AG हो गया, यह जिए नेट समीकरन जो है हमारा संपूर्ण सेल समीकरन, संपूर्ण सेल अभिकरिया, संपूर्ण सेल अभिकरिया तो देखे उसे टू इलोक्राम प्रजागे हामारा ये ओगा हामारा नाई प्लास तू अजी प्लास और ये दो हो ये हो गाहा नाई प्लास तू और टू अजी और हमारा जो आते 69 समीकर्ण से देखिए 69 समीकर्ण से समीकर्ण कर देखिए सब्सक्राइब कर दो अन्य प्रण ग्रहें कर रहें है है कि जगे में फिर दो उत्पाद वटे क्रिया का रहा है तो देखें यह उत्पाद रहा नाई प्लस तो आपका सक्रेद रमान और यह रहा एजी का सक्रेद रमान अगो बटे आपका क्या हो गया यह हो गया, प्लाप माई हो गया, अब आपका है अनडी यह रहा और यह रहा अनडी प्लास हो, गज अगर्षर, इंडी देखिए, यहां ले अनडी यह और अनडी यह रहा है, तो आपका देखिए अनडी बराबर P0 cell माइनस 0.059 1 बटे 2 और आपका आगया NI प्लस 2 उपाद बटे ये रहा आपका प्लिया कर दे दे ये 69 समीकर में हम नहीं निम्न सेल के लिए 69 समीकर निम्न प्रकार दर्स आते हैं इस सेल के लिए जो 69 समीकर नहीं उसको और इस प्रकार से दर्स आते हैं ये आपसे पूचा जाता है कही बार एक्जान के अदर पूचा गया है आपका देखिए लॉग ये लॉग प्रकार से फिर देख लीजिए आप ये आपका सवाल आपको दिया हुआ निम्न सेल के लिए हम जो यह नियमन प्रकार से जड़ साते हैं, तो देखिए एनोल पर आपका एनाई, एनाई प्लस तू ओक्सी करन हो रहा है, और कैथोल पर तू एजी प्लस दू एलोग प्रम गहन किये, तू एजी हो गया है, नैट समीकरन आपका यह हो गया, अते नैसाट समीकरन से हमारा ज दू और यह लोग यह अपका, तू कहां से आया है, यह दू एलोक्तरम क्या आगा रहा है, घ्रेहर का रहा है, इसी प्रकार से फिर आँं देखिए, यह आप पर जो है, इसका आजी और आई का सक्रे द्रभमान बरावर एक उता है आपका, जी जीरो प्लस प्लस पाइल, व तो इस प्रकार से यह सवाल क्या आते हैं एक्जाम के अंदर इनको आप आसानी से कर लेंगे कहीं कोई प्रकाई की दिकत नहीं है आप देखिए यह जो है आपका एनोड पर होता है यह आपका कैथोड पर होता है यह अपका कैथोड पर होता है यह अपका कैथोड की अविक्रिया है तो इस प्रकार से एनोड और कैथोड पर यह विक्रिया है संपन्न होगी और ने समीकर्ण आपको टापत हो गया और ने समीकर्ण से इस प्रकार से हमने जो है आपके बच गये आपके इस प्रकार से लिख सकते हैं में इस प्रकार से इस्ट्वेंट से बहुत ही होऊज है आप दीखी हम नेक्स जो टॉपिक पढ़ेंगि वो पढ़ेंगे आपका बहुत ही ऐपाऊका सयलों के बारे में हम पढ़ेंगे विद्द्धृत् रासायनिक सयलों कही विद्दूत रासाइनिक सेलों की प्रकार विद्दूत रासाइनिक सेलों की प्रकार इस लकार से विद्दूत रासाइनिक सेलों की प्रकार विद्धु तरासाइनिक जो सेल हैं, वो दो प्रकार के होते हैं, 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 दो प्रका सरवतम प्रकार के सहर होते हैं पहली विसी स्कार दूसरी यह जो है आनु उत्क्रम्नियां आनु उत्क्रम्नियां होते हैं यानि इनको चार्ज नहीं किया जा सकता आनु उत्क्रम्नियां होते हैं इनको चार्ज नहीं किया जा सकता अरथा दिन सेल्वों को एक वार प्रयूप्त कर लेते हैं तो पुन्हें प्रयूप्त नहीं किया जा सकता आर्था दिन को चार्ज नहीं किया सकता अरक दिन उत्क्रम्नियां शेल सरवतम्नियां काम में ने लिया तो दुबारा से उन्हें काम में प्युत नेहीं कर सकती है जैसे vert example के आपका लैक-लांश들 है तीस्रा जुदान लांश को सकतो right अपका लांशबेन क्रूक के लांशन न ह्वाइब यह आकर के लांश। सेलललांशिट सेल और आपका सुस्ष सेलज और जडाइड डूसरा हम पढ़ेंगे प्रकार जो पढ़ेंगे उप्ति यक जों के उप्ति शेल के अंदार सेटेंडिर सेल जो है ये सैल जो है इन सकते है इस पानिय अपाई या अपरीक हने पर केसे कैसे अविक्रिया होती है, तो पर पर कि अविक्रिया होती है अर्थात इनको चार्जिंग किया जा सकता है अर्था सेलों को प्रियुक्त होने पर जब ये सेल निरावेशित हो जाते ही तो इन्हें आवेशित किया जा सकता है इस परकार ये सेल जो है लंबे समय तक प्रियुक्त किया जाते हैं जैसे सीशा संचायक सेल आपका और आपका निकल कैडमियम सेल कि देखिए इस विद्धुत्रासायनिक सेलों के बारे में हम पढ़ रहे हैं और विद्धुत्रासायनिक सेल के अंदर देखिए ये विद्धुत्रासायनिक सेल जो है ये आपके दो प्रकार के होते हैं सबसे पहला है प्रार्फिक्स सेल के जो हैं सरलतम प्रकार के सेल होते कि इसके अन्दर जो गुदारन इस प्रकॉल के अंदर आते हैं झो कि यह कुम राधा होता है तो उन्हें आवेसित किया सकता है और दोवार्ण से चार्जिंग कर के इन्हें काम में लिया जा सकता है जैसे इसके उदायन सीशा संचायक सेल नेक्र के लेडियम सेल इस प्रकार की जो सेल है वो दुप्तियक सेल के अंदर आते हैं आप देखे हम जो सीशा संचायक सेल हम पढ़ेंगे बहुत ही इंपोर्टेंट है पहला जो हम दुप्तियक सेल के अंदर पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे सीशा संचायक सेल बहुत इंपोर्टेंट सीशा संचायक सेल आप देखे सबसे मैं विसस्ता देखिए इस प्रकार से बहुत ही इंपोर्टेंट है यह आपके जो हम सीशा संचायक बैटरी का निर्मान कर रहे हैं इस प्रकार से देखिए यह और यह देखिए आपका यह कैथोर और रहनोर का कारीय करते ही इस प्रकार से यह देखिए आपका कैथोर और रहनोर का कारीय करते ही यह देखिए आपका कैथोर और रहनोर का कारीय करते ही यह देखिए यह देखिए आपका कैथो और रहनों का कारीय करते हैं और यह आपके अनूर का कारीय करते ही इनके अंदर जो है पीवी यानि लेड बना रहता है और ये है आपका पीवी ओर्टू ये थार्ज और ये जो है आपका आपका S2SO को ये आपका हो गया S2SO को तर्मन S2SO को सैटुरिक आम इस प्रकार से इस प्रकार से धुतियक सैल के अंदर आपको हमें जो सीशा संचायक सैल सीशा संचायक सैल जो की बहुत ही इंपोर्टेंट है इसके बारे मैं हमारको ग्रियावीदी पताएंगे किस प्रकार से ही यहां पर जो है चार्जिंग निरावेशित और आवेशित की क्रियाएं हम आपको बताएंगे समिकर के बारे मताया एक सवाल कराया और दूसरा देखिए हमें आपको जो है सैलों के प्रकार दो प्रकार के होते हैं प्रार्थमिक और दुतीयक सैल पर आंदर को अंकोड़ें और प्रकार कि आते हैं isotia